नमस्कार आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल अन्यपूर्णा पे आसा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे आज हम बना रहे हैं आलू की भंडारे वाली सबजी इसमें हमने प्याच को नहीं डाला है इस सभी में प्याच का इस्तिमार लहीं होता है वीडियो को आखरी तक देखें आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें सेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करके मुझे बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, इसके लिए हमें चाहिए दो आलू, एक टमाटर तीन से चार हरी मिर्चे हरी मिर्च छोटी है, इस तिया मैनेन को साबोती रखा हुआ है, आलूओं को और सारी सबजी, जो भी टमाटर हरी मिर्चे हैं, अच्छी तरह से धोके बार एक टुकडों में काट लेंगे आलू को हमने बॉस करके काट लिया है इसके बाद सूखे मसाले जो हम इसमें डालेंगे हल्दी मिर्च, धनिया, काली मिर्च पाउडर, खटाई, जीरा और लाल मिर्च पाउडर इसमें हम थोड़ी सी हींग भी डालेंगे कढ़ाई को गैस पर रख दिया है और गैस को ओन कर दिया है कढ़ाई गरम हो जाएगी तब हम इसमें ओयल को डालेंगे ये देखें ओयल डाल दिया है ओयल जैसे ही गरम हो जाएगा तब हम इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे और जीरा डालेंगे हींग डालने के बाद हम इसमें जीरा डालेंगे और जीरे को चटकने देंगे अलूओं को एड़ करेंगे इसी वख़त हम इसमें नमक भी डालेंगे आप भी इसी समय नमक डालें क्योंकि नमक आलूओं में अच्छी तरह से एड़्जस्ट हो जाए नमक स्वाद के अनुसार ही डाला है आलूओं को हम नमक, हल्दी और जीरे के साथ तोमिट तक भून ले जब हमारे आलू पक जाएंगे तब हम सूखे मसाले डालेंगे अब हम इसे पानी यट करने के बाद धक के दो मिट पकाएंगे आलू अच्छी तरह पक जाएगा तब हम सूखे मसाले डालेंगे इसमें हमने एक कप पानी डाल दिया है आधे कप के करीब पानी और डालेंगे सबजी धग के पका ली है अब ये देखे हमारे आलू हो गए हैं सबजी अभी थोड़ी पतली लग रही है क्योंकि इसको आलू को हम मैस करेंगे इसमें टमाटर हरी मिर्च भी डालेंगे ये देखे अब हम सूखे मसाले जो हमने निकाल के रखे हुए थे वो हम इसमें एट कि ये देते हैं टमाटर पक जाएगा तब हम इसमें खटाई और काली मिर्च डालेंगे हरी मिर्च को मैंने छोटी छोटी साब होती रखा हुआ है आलू को चमत से फोड़ दें जिससे सबजी गाड़ी हो जाए खटाई से भी सबजी थोड़ी गाड़ी होती है ठंडे होने प इसमें काली मिर्च पाउडर और खटाई डालेंगे यह देखिए इसके बाद ही हम इसमें हरा धनिया डालेंगे हरे धनिया को डालके सब्जी को गाननिस करेंगे हमारी सब्जी बनकर तयार हो गई है आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में मुझे बताएं अगर इसे ट्राई करें